साथियों, मैं लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, आजकल जो ग्रुप्स में हो रहा है वो मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लगा। जैसा भी माहौल चल रहा है वो बहुत गलत है। एक तो आप लोग जो कार्य कर रहा है उसको कार्य नहीं करने देते। जो आदमी दिन रात सुबह शाम लखनऊ, कोई टीम ऐसी नहीं है जो लखनऊ में रहता हो, कोई व्यक्ति ऐसा बता दे मुझे, कोई केस करने वाला हो, चाहे वो कोई भी हो, लीगल टीम के अलावा, कि वो लखनऊ में रह के लगातार कार्य कर रहे हो। छोड़ दीजिए, खैर वो उनकी अलग बात है, कर रहे हैं ना करें उनकी मर्ज़ी है। जैसे उनको लड़ना है उनके लड़ने का तरीका अलग है, उन हमारे लीगल टीम का लड़ने का तरीका अलग है, ठीक है। तो मित्रों, पहली बात तो मुझे ये बता दीजिए कि आप उनको कार्य करने देंगे या नहीं। आपको केस जीतना है, आपको सिर्फ बकवास करनी है। आप लोग बिना मतलब का, मैंने आपको समझाया, कल भी समझाया था कि फालतू का प्रेशर आप बना देते हो, बिना मतलब इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है। आप लोगों ने रट, कुछ लोगों ने गा रखी है कि माथुर साहब चाहिए, माथुर साहब चाहिए। भाई दोस्त मेरी बात समझो आप, माथुर साहब चाहिए ठीक है, मैं बोल देता हूँ माथुर साहब को ले जाया जाएगा, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी लीगल टीम की नहीं होगी किसी भी तरीके से कि लीगल टीम उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। आपके केस में कुछ भी होता है उसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। एक वीडियो आएगी, एक पोल आएगा आपके पास में, थोड़ी देर बाद लीगल टीम के द्वारा एक वीडियो बनाई जाएगी, उसमें आप बता दीजिएगा आपको क्या चाहिए, आपको माथुर साहब चाहिए, आपको जीत चाहिए या आपको फ्री की बकवास चाहिए। ठीक है, अगर आपको ऐसा ही लगता है कि आप लोग हम लोग का ये लीगल टीम कार्य नहीं कर पा रही तो आप वैसे पोल में बता दीजिएगा। मैं भी उन लोगों को बोल दूंगा अपने घर में जाके वो भी तैयारी शुरू कर देंगे, क्योंकि वो भी अपना करियर के साथ में खेल रहे हैं। अगला एग्ज़ाम आ रहा है, अट्ठारह को टैट का एग्ज़ाम है, उन लोगों को भी पढ़ने के लिए काफ़ी कुछ है, उनके पास भी इतना दिमाग है कि वो अपनी पढ़ाई ढंग से कर सकते हैं। आप लोगों की सलाह की ज़रूरत नहीं है उन लोगों को, ठीक है। तो जैसा हो बता दीजिएगा, क्लियर कट। एक और दूसरी चीज़ मैं बता दूँ, बड़ा वकील जब भी जब उसकी ब्रीफिंग ढंग से हो, चाहे वो कालिया साहब हो चाहे वो माथुर साहब हो। अभी कालिया साहब के साथ समस्या ये है कि उनके साथ उनके पास ब्रीफिंग कराने के लिए जाते हैं तो वो लोग बात ही नहीं सुनते हैं पूरी ढंग से, तो इसका कोई मतलब बन, मुझे तो नहीं लगता बनने वाला है इस चीज़ से। आप जब पूरा केस का मतलब ही नहीं जानोगे तो आप क्या केस लड़ोगे। कितना भी बड़ी बड़ा वकील ले जाए, अभिषेक मनु सिंघवी ले जाइए, के डी एस तुलसी ले जाइए, चाहे प्रशांत भूषण ले जाइए, जब तक उसको केस के बारे में नहीं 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 सही पता होगा तो मेरे मुझे नहीं लगता। और ठीक है, उनके पास मुद्दे होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, लेकिन ये तो हो सकता है कम से कम एक बार लीगल टीम की बात सुन तो ली जाए, कालिया साहब सुन तो लें कि वो कहना क्या चाहते हैं। हो सकता है उनके पास भी कोई अच्छे पॉइंट्स हों, इसमें कोई बुराई है कि जब आप साथ में लड़ रहे हो तो कम से कम बात तो सुनने दी जाए, उनकी ब्रीफिंग तो कम से कम हो जाए, हमारी तरफ से भी हो जाए, क्या दिक्कत है। बाकी आप डिसाइड करिए, क्योंकि बिना ब्रीफिंग के कोई बड़ा वकील का कोई मतलब नहीं है। अब मान लीजिए मेरी बात, बाकी आप लोग डिसाइड कर लीजिए क्या कर क्या चाहते हैं, माथुर साहब चाहिए या सुदीप सेठ साहब चाहिए या जीत चाहिए। मेरे हिसाब से जैसा मेरा सिक्स सेंस कहती है, जैसा मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि आपके के लिए सुदीप सेठ से नहीं है इसकी तारीख।
बाकी आपकी कुछ आपका पैसा है, आप लोग डिसाइड करिए। पैसा सिर्फ साढ़े पाँच सौ लोगों का है लीगल टीम, उसके अलावा कोई बकवास फालतू की ना करे। जितना आपने पैसा दिया था डबल बेंच में वो सब केस लड़ने में, आदित्य संघर्षी खाते के थ्रू जो अकाउंट में आपको पैसा दिया था वो सब खर्च हो चुका है पहले ही। माथुर साहब को ले जाया गया था, उसके बाद मुझे नहीं लगता एक भी रुपया बचा था उसमें। ठीक है, जो पैसा भी जो केस लड़े जा रहा है वो लीगल जो वो सिर्फ और सिर्फ याचियों के पैसे से लड़ा जा रहा है, तो बेहतर होगा कि सलाह सिर्फ याची लोग दें। ठीक है, बाकी लोगों को तो हक भी नहीं है बोलने का। जो लोग फ्री की सलाह देते हैं अपने पास रखा करें, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। कुछ लोग ऐसे हैं एक रुपया नहीं दिया, कभी कोई धरने में नहीं गए, कभी कोर्ट में नहीं गए, कभी कोर्ट की शक्ल नहीं देखी, लेकिन बकवास ऐसी करें कि सारी चीज़ इनके हिसाब से होनी चाहिए। तो वो अपना ज्ञान अपने पास रखें, नहीं तो बता दें। अगर आप लोग अच्छे से लड़ सकते हैं तो इन लोगों को मैं बोल देता हूँ घर में रहेंगे अपने, आप लोग ही लड़िए फिर। आप लोग यार हद कर देते हो किसी चीज़ में, उनको यार करने कुछ तो यार इतना एक बात तो बताओ, उनके पास भी तो थोड़ी बहुत सेंस होगी, आपसे ज़्यादा जानते होंगे, आपसे ज़्यादा ऐसी की तैसी वहाँ पे करा रहे हैं, लेकिन नहीं, आपसे ज़्यादा कार्य कर रहे हैं ना लीगल टीम में, लीगल मैटर्स में आपसे ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, आपसे ज़्यादा जानकारी होगी कि कैसे मामला है कैसे नहीं है। अब आपको ज़्यादा अच्छा लगता है कि जो वकील लिखते हैं, फिर आप आप लोग डिसाइड करिए। देखता हूँ कितनी कितनी हियरिंग पे लेके जाएंगे आप सीनियर वकील, मैं भी देख लूँगा। ठीक है ना, दो हियरिंग हो जाएंगी, ऐसी की तैसी हो जाएगी, कहाँ से लाओगे फिर पैसा? और आपको क्या लगता है एक हियरिंग में फाइनल हो जाएगा केस? कुछ नहीं फाइनल होने वाला। एक बार यार जो रिट तैयार हुई है उसे डिटेल में डिस्कशन तो होने दीजिए। एक डेट में फाइनल नहीं होगा, हमें लगेगा कि फंस रहा है केस, कुछ हो जाएगा तो अगली, ऐसा नहीं है कि समय मिल जाएगा, अगली बार ले जाएंगे। पहले हमारा केस डिस्कशन तो होने दो यार, कम से कम जो हमारी रिट है, जो याचिका पड़ी हुई है, उसको डिस्कशन तो होने दो। कम से कम हमारे वकील को बोल तो लेने दो कि, कि वो कहना क्या चाहते हैं, उन्होंने क्या मैटर तैयार किया है, उनको ब्रीफ तो करने दो कालिया साहब को कि कम से कम ये मामला है। अगर आपको जो आपको डिसाइड करना, डिसाइड करके बता दीजिए, आज रात का समय आपके पास में है, अपना माइंड क्लियर करिए, फालतू लोगों की बकवास मत सुनिए। और जो व्हाट्सएप ग्रुप चल रहे हैं इनमें बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है, ये चीज़ ठीक नहीं है मिस्टर मनीष कुमार। बाकी ठीक है, मैं नाम नहीं लेना चाहता था लेकिन लेना पड़ा, लेकिन ये चीज़ ठीक नहीं है दोस्त। आप हमारे मित्र रहे हो, अच्छे दोस्त हो, तो मैं चाहूँगा कि इन सब चीज़ों से दूर रहें प्लीज़। इसी के साथ धन्यवाद, शुभ रात्रि।